दोस्तो दा मास्टर प्रकास क्लासेज में आप सभी लेगों का बहुत बहुत स्वागत है आप लोग देख रहे हैं प्रस्णोंतरी जिसमें आज का पहला कुश्चन है कि एक गर्द्यांस दिये गए और गर्द्यांस को ध्यान पूर पढ़ी उसका एंसवर दीजे नीचे दि नजर रेल की पटरी पर गई वाहो खुड़ी हुई थी बालग में घड़ी देखी गाड़ी आने वाली थी उसने सोचे कि अगर गाड़ी इस पटरी पर गुजरेगी तो इसका भहनकर परड़ाम हो सकता है अभी वाहिस से आगे सोच भी ना पाया था कि गाड़ी की सीटी स पस फिर क्या था बालग के सामने एक ही लची था मुसाफिरों की जान बचाना देखते ही देखते इंजन दिखाई देने लगा बालग कूद कर दोनों पट्टियों के बीच खड़ा होकर अपनी कमीश लाने लगा ड्राइबर की नजर उस बालग पर पढ़ गई और उसने ना करता तो साइकड़ों की जान चली जाती तो देखते हैं पहला कूशन बच्चे का कमीज हिलाना ब्यक्त करता है बच्चे की अगला देखेगा कूशन नमबर तो रेल ड्राइबर को क्रोध क्यों आया गाड़ी लेट हो रही ती इसलिए अगला कूशन देखेगा तीसरा बच्चे ने घड़ी क्यों देखी उसे घड़ी अच्छी लगती थी वी रेल के आने का समय हो रहा था सी घड़ी अपने दोस्तों को दिखाना साथ था डी रोजाना घड़ी देखकर स्कूल जाता था तो तीन कब बी सही हो जएगा रेल के आने का समय हो रहा था अगला देखेगा कूशन नमबर चार ठूटी पटरी को देखकर ड्राइबर की मन में बच्चे के प्रती आया होगा क्रोध का भाव बी दुख का भाव सी साबासी देने का भाव डी निंदा का भाव तो चार का बहतरी जवाब भी हो जाएगा दुख दि आ, सी, इ, डी, आ, तो पांच का बहतरी जवाब आपका सी हो जाएगा दीर गुस्वर क्या है आपका दीर निंद में से दीर गुस्वर है तो बताएंगी यह कौन सा है तो आपका पांच कर दी हो जाएगा यह गलत है आपका आ, उ, इ, यह सब क्या है आपके नमबर 6 निमन मेंसे ऊसम बेंजन कौन सा ये सब हर वन डे अग्जाम में पूछा ही पूछा जाता ठाउचिंगे question नमबर 7 निमन मेंसे अल प्राण बेंजन कौन से हैं चह, बीफा, सीठा, डीज़ा, तो कौन सा होजेगा अल्प्राण मतलब जिसको बोलने में वायो ज्यादा ना लगे उसे अल्प्राण करते हैं जिसको बोलने में ज्यादा वायो लगे तो महाप्राण तो इसमें ज्या जो है इसको बोलने में कम वायो लगेगी अगला देखना कुशन नंबर आठ कौन सा है या कुशन नंबर जाएगा पहला दूसरा पहला दूसरा क्या होगा इससे बताना कि निम्न में से घोस वर्ड कौंसा है तो आठ का बताएंगे आठ का दी आप समझाएगा खा अगला देखेगा कुश्यन नमबर नौ निम्न में से शारी इसको देखेगा सही से यह देखेगा कि यह आप घोस वर्ड किसे कहते है तो घोस वर्ड किसे कहते हैं जिसमें गूंच होती है तो पहला दूसरा क्या होगा गोस वर्ग का पहला दूसरा क्या हो जाएगा गोस और बाकि सब जितने बच्चे ये पहला दूसरा अगोस बाकि सब सब गोस इचा ता खा ये सब आपके अगोस हुए और बे आप सरेशने सही सही का लिजेगा इसको भी या कुष्चा नमबर नम, निम्न में से मुर्धन वर्ड कौन सा है, तो बताएंगे, एका, बीचा, सीटा, डी, ता, तो मुर्धन का मतलब क्या होता है, जो मुझ से बोला जाए, अब मुझ से तो सारे वर्ड बोलते हैं, लेकिन इसका कहा जाता है, कि रिटूर सारा मुर्धा, तो मतलब, सी आप संटा, आपका क्या हो जाएगा, मुर्धन वार्ड हो जाएगा, अगला देखेंगे, कुष्चा नमबर दस, निम्न में योगुरुड है कुटूज, बी देश, सी मुर्धा, डी ध्यूग, तो बताएंगे, योग मतलब होता है, कि जिसमें दो सब्द को म बताते रहे, एकदम पढ़िया पढ़िये, यह सब कुष्चन आपके, जो हैं, प्रीबियस सेर के पेपर लिए गए है, और जो आने वाले संभावना वो पेपर की, आप वंडे का जब पेपर दें, तो आपका हूब हो कुष्चन छप जाए, और प्रते एक दिन प्रक्टि आपका होगा, ग्यारा का, इसमें आयाद संदी है, यह प्रक्टिस्ट जो किसी बुक से लिया गया है, तो यह जो बुक है उसमें बहुत गलतिया है, आप देखेंगे, ग्यारा का यह हो जाएगा, पोधन आना है, एक पाउधन आना है, अब इसमें confusion create होगी, तो देखेंग कौन से लिया, C आप संद, अगला देखेंगा question number 12, कतर ब्योत में कौन से समासे, इद्वन्द, वेदिग, सीता, पुरुस, डी बहुरी, तो बारा का बहतरी जवाब हो जाएगा, कतर ब्योत में बहुरी समासे, अगला देखेंगा question number 13, उनमेस में किस उपसर्ग का बताएंगे आप लोग कौन से हो जाएगा, 13 का, तो 13 का आपका हो जाएगा, B उद्ध हो जाएगा, अगला देखेंगे question number 14, निम लिखित में से परतियुक्त सब्द नहीं है, A बोली, B भासा, C पिपासा, D अंकुर, तो 14 का बहतरी जवाब आपका A हो जाएगा, परतियु C संतापपन, D बिच्छोब, तो कौन सा हो जाएगा तद्भो बताएंगे आप लोग, 15 का बहतरी जवाब C हो जाएगा, संतापपन, अगला question देखेंगे question number 16, कौन सा बहिया, 16 निम लिखित में से तद्भो सब्द समका, कौन सा सब्द, युगम सही है, चिरिया चटरक, B C पोथी पुस्तक, C मौसी मातरजा, D तुम तो समेव, तो सोला का बहतरी जवाब आपका हो जाएगा भीया, सोला का C हो जाएगा, मौसी मातरजा, अगला देखेंगा question number 17, चाय किस भासा का सब्द है, चीनी, B जापानी, C फ्रेंच, D अंग्रेजी, तो सत्तरा का बहतरी ज से कौन सा सब्द है, रुड, B योगरुड, C योगिक, D इनमें से कोई नहीं, तो ठारा का बहतरी जवाब, C हो जाएगा, योगिक, अगला देखेंगा question number 19, निम्न में संग्या सब्द है, दाया, B उथला, C तच्छिर, D परन्त, तो 19 का बहतरी जवाब हो जाएगा, भीया संग्या सब्दाप का तच्छिर है, अगला देखेंगा question number 20, निम्न रिखित परसन में चार विकल्पों में से उस विकल्प का चैन करें, जो सर्बनाम के भेद का सही विकल्प है, जिसको हमने बुलाया था, वह आया है, तो A निश्चे वाचक, B संबंध वाचक, C उत्तम निश्चे वाचक, तो B स का बहतरीन जवाब आपका A हो जाएगा, निश्चे वाचक, अगला देखेंगा question number 21, राम की गाय बहुत काली है, वाकि में काली सब्द है, सर्बनाम, B किरिया, C विसेसन, D प्रा विसेसन, तो बहुत काली क्या है आपका, इसमें काली सब्द क्या अगला देखेंगे question number 22, उठाना किरिया का कर्म करूप है, A उठवाया, B उठाएगा, C उठाया, D आपका उठना, तो 22 का बहतरीन जवाब आपका C हो जाएगा, उठाया, अगला देखेंगा question number 13, निम्न में अब्द है, A अस्थान पर, B के निमित, C बढ़कर, D उप सभी तो 23 का बहतरीन जवाब B हो जाएगा, के निमित, अगला देखेंगा question number 24, साखामरिक सब्द का परियावाची है, A हिरन, B वानर, C तूंता, D भामरा, तो 24 का कौन सा हो जाएगा, D, साखामरिक का होता है या बानर होता है, 24 का B आपसाना आपका सही हो जाएगा, अगला दे भरांत, B सरांत, C दुखांत, D सांत, तो भरांत का B सरांत हो जाएगा, अगला देखेंगे question number 26, वाह इस तरी जिसका पती दूसरा विवाह कर ले, इस वाक्यांस के लिए एक सब्द क्या होगा, ध्यूडा, B परित्यक्ता, C अनूडा, D खंडिता, तो 26 का बहतरीन जवाब का A हो जाएगा, अध्यूडा, अगला देखेंगे question number 27, अंक सब्रार्थी सब्द समू का चैन कीजिए, A अंक गोदी हिस्सा, B गोद संख्या अध्याय, C संख्या भाग टुकडा, D अध्याय समय अवस्था, तो 27 का बहतरीन जवाब A हो जाएगा, अंक गोदी हिस्सा, हरी और हरी सब्द, हरी और हरी सब्द युगम का सही अर्थ है, बताएंगे भैया, A बिसुडू हरी रंग की, B गधा गहांस, और बताएंगे आप लोग, हरी रंग की बिसुडू और बिसुडू पहिचान, तो हरी और हरी का क्या हो जाएगा भैया, 28 का बहतरीन जवाब आ और हरे रंकी, यही अपसन आपका, 28 का A सही हो जाएगा, कौन सा, 28 का A सही हो जाएगा, 29 सुध्ध वर्तनी है, तो इसमें कौन सा सुध्ध वर्तनी हो जाएगा, उच्छ रिंखल, D अपसन, 29 का, अगला देखेंगे, कुश्यन नंबर 30, कौन सा वर्तनी की दृष्टी से अगला देखिएगा कुशन नमबर 31 करण कारक किस वाक्य में है तो बताएंगे राम को फल दो B वह कलम से लिखता है C यह राम की पुस्तक है D ब्रिच से पत्ते गिरते हैं तो जो करण कारक होता करण माने साधन तो 31 का कौन सा हो जाएगा तो वह कलम से लिखता है B आपसन सही हो जाएगा अगला देखिएगे 32 निम्न में पुलिंग सब्द कौन सा है A चाहत, B रंगत, C महनत, D आहार तो बताएंगे 32 का हो जाएगा भया B रंगत अगला देखिएगा 33 नमबर निम्न में इस तरिलिंग सब्द कौन सा है हाथी, B मोती, C पानी, D नकेल तो 33 का बेहतरी जबाबाब कर D हो जाएगा इस तरिलिंग नकेल है अगला देखिएगे कुशन नमबर 34 चिडिया सब्द का परियोग वह वचन में क्या होता है चिडिया, B चिडियों, C चिडियों, D चिडिये तो कौन से हो जाएगा चिडिया अगला देखिएगे कुशन नमबर 35 नेमलखित वाक्यों में से पूर बरतमानकाल को इस पश्ट कीजिए अब हमारे पढ़ने का समय हो गया है वह भूमने जा रहा है वह पढ़ रहा था D, मैं बाहर जाऊंगी तो 35 का बहतरिन जवाब आपकभी हो जाएगा वह भूमने जा रहा है अगला देखिएगे कुशन नमबर 36 कुशन नमबर 36 तुझसे उठा नहीं गया वाक्यों में वाच्ची है अगला देखिएगा कुशन नमबर 37 जब पानी बरसता है तो मेढ़क बोलते हैं जब पानी बरसता है कौन सा वाक्या है A, संग्या उपवाक B, विसेशन उपवाक C, किरिया विसेशन उपवाक D, किरिया उपवाक 37 का बेहतरिन जवाब आप लोग का हो जाएगा C, किरिया विसेशन उपवाक अगला कुशन देखते है कुशन नमबर 38 इनमें से सुद्ध वरतनी का सब्द है बताएंगे कृसांगी B, कृसांगी C, कृसांगी D, कृसांगी तो बताएंगे आप लोग का बेहतरिन जवाब आपका हो जाएगा D, कृसांगी अगला देखना कुशन नमबर 49 पुनरुप्त सूचर चिन है तो कौन सा हो जाएगा C, अपसन सही हो जाएगा कुशन नमबर 40 आँख खुलना मोहाबरे का सही अर्थ है अगला देखना कुशन नमबर 41 मतलब एग नई मुसीवत में पढ़ना अगला देखना कुशन नमबर 43 आँख के अंधे गांट के पूरी लोकुक्ति का सही अर्थ बताएंगे तो बताएंगे इसमें मूर्ख धनुवान ही आपका हो जाएगा C, अपसन अगला देखना कुशन नमबर 44 अगला कुशन देखना कुशन नमबर 45 बिहार की राज़ानी पतना किस बिहारी बोली के तो मैथली पैटालिस के क्या हो जाएगा या A हो जाएगा अगला देखने कुशन नमबर 46 खड़ी बोली की पहली रचना है प्रेम सागर बी नसकेतो पाख्यान C, ढूला मारू रदुहा D, आसी है तो 47 का बेखने कुशन नमबर 46 अगला देखना कुशन नमबर 48 रानी केतकी की कहानी के लेखर सदल मिस रहें B, ललू लाल है C, इसाल लाखा है D, सदा सुकलाल है तो 48 का बेहतरिन जवाब B, ललू लाल अगला देखना कुशन नमबर 49 कभी और उसकी रचिना का कौन सा जोड़ा सही नहीं है A, सिउराज, भूसर, भूसर, B, सब्दरसायन देव C, परिमल, सूर कांत्र पाठी निराला D, उदो सतक भारतें धरिश्यन तो 49 का बेहतरिन जवाब A हो जाएगा A हो जाएगा अगला देखेंगे कुशन नमबर कुशन नमबर इसमें सिउराज, भूसर, भूसर लिखें सब्दरसायन देव और यह 99 का सही है देखिएगा इसमें न कुछ प्रेक्टिसेट से लिया गया तो उसमें कुछ गलत भी है लेकिन जहां तक होता है कि उम्मिद आपके साथ गलती न की जाए पचास का देखिएगा आंचली गरचनाई किसे संबंदित हैं देश वी देश से छेतर विशेष से, जाद विशेष से लोग विशेष से तो बताएंगे पचास का आपका भी हो जाएगा छेतर विशेष से तो ये पचास कंपुलीट को मिलते हैं वी विडियों में तब के लिए जहिन जय भारत